नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, JK ITI Mantra YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। DRDO Admin and Allied के एग्जाम चल रहे हैं और उनके एग्जाम 17 मार्च के जो हुए थे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड शिफ्ट, तीनों शिफ्टों के एक साथ सॉल्यूशन करेंगे। मैंने यही नियम बना लिया है। अब सारे एक दिन के सारे शिफ्ट के एग्जाम का पेपर होता है वो सॉल्यूशन आपको एक साथ करवा देते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सब्सक्राइब करना क्यों इंपॉर्टेंट है वो भी मैं इस पेपर के सॉल्यूशन के बीच बीच में बता दूंगा। कितने क्वेश्चन हमने आपको करवाए थे और आपसे डायरेक्ट पूछ लिए गए हैं, आपका बेनिफिट हुआ है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। लाइक शेयर की उम्मीद आपसे है तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है, तो पहली बार है तो जाकर DRDO Admin and Allied की प्लेलिस्ट देख लीजिए, पेपर में काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। जनरल अवेयरनेस स्पेशली मैथ्स में और रीजनिंग में क्या होता है, संख्याएं बदल देते हैं वो पैटर्न सीरीज की, यानी कि उसी पैटर्न के क्वेश्चन होते हैं लेकिन नंबर बदल जाते हैं, यानी कि कह नहीं सकते कि क्वेश्चन हमारी वीडियो से आया है या फिर हमने जो आपको सॉल्यूशन करवाया इसी प्रकार के क्वेश्चन आए, उसमें कुछ नहीं कह सकते। लेकिन जनरल अवेयरनेस की क्वेश्चन जब जो हम आपको पढ़ाते हैं उसी में से एक दो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। जनरल अवेयरनेस इतना बड़ा पार्ट है, यदि उसमें से एक दो क्वेश्चन आपके लिए हेल्पफुल हो जाते हैं तो मान लिया जाता है कि हमने जो आपके लिए मेहनत की है वो कहीं ना कहीं रंग ला रही है। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है। भारत का शेक्सपियर किसे कहते हैं? तो कालिदास है, आपको ये ध्यान रख लेना है। क्वेश्चन आपसे फिर से पूछा जा सकता है क्योंकि आज की शिफ्ट में कई ऐसे क्वेश्चन मिले 17 मार्च के पेपर में जो पहले वाली शिफ्टों में पूछे जा चुके हैं और फिर से क्वेश्चन घुमा फिरा के वही क्वेश्चन पूछ लिया है। तो आपको ये पुराने क्वेश्चन जरूर याद कर लेने हैं, यानी कि जो आज क्वेश्चन आ रहे हैं वो जरूर याद कर लेना है। और यूट्यूब पर एकमात्र चैनल है जो आपको तीनों शिफ्टों के मिलाकर क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा है। आई होप ऐसा कहीं नहीं हो रहा होगा, तो इनको जरूर पढ़ लीजिए। किस खेल में चार खिलाड़ी होते हैं? अभी देखिए तेरह या चौदह मार्च को जो पेपर हुआ उसमें क्वेश्चन पूछा गया कि पोलो में दोनों टीमों को मिलाकर कितने खिलाड़ी होते हैं, तो आपको आंसर करना था आठ खिलाड़ी होते हैं, क्योंकि एक टीम में चार खिलाड़ी होते हैं और दोनों टीमों को जैसे ही मिला दिया जाता है आठ खिलाड़ी बन जाते हैं। अब देखिए सत्रह मार्च को क्या हुआ, किस खिलाड़ी किस खेल में चार खिलाड़ी होते हैं और ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको पोलो करना था। देखिए वही क्वेश्चन घुमा के आपके सामने रख दिया है ना, है ना, तो यही आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन घुमा फिरा कर आपके सामने वही रख रहे हैं तो क्यों न आप सही कर दीजिए और अपना सिलेक्शन करवा लीजिए। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना किसने की? एम जी रनाडे, आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हो सकता है क्योंकि रिपीट क्वेश्चन बहुत हो रहे हैं, आप ये भी ध्यान रख लीजिए। एम जी किससे संबंधित है? एम जी यानी कि साइंस का क्वेश्चन माने तो होता है मैग्नीशियम, और मैग्नीशियम अब किससे संबंधित है ऑप्शन पर देखने से पता चलेगा, और ऑप्शन सामने नहीं थे तो हमने डायरेक्ट क्वेश्चन टाइप कर लिया है। आप मैग्नीशियम के बारे में जो डिटेल ले सकते हैं इंटरनेट की हेल्प से ले लीजिए।
आगे देखिए क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि कॉम्पिटिटिव की सही फॉर्म क्या है, यानी कि इंग्लिश का क्वेश्चन है, और कॉम्पिटिटिव यानी कि जो आपकी प्रतियोगी होती है, प्रतियोगिता, उसका इंग्लिश में स्पेलिंग पूछा है तो याद कर लीजिए कॉम्पिटिटिव और कॉम्पिटिशन दोनों की याद कर लीजिए। आगे आपके सामने देखिए क्वेश्चन है कि grand old man of India किसे कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी। याद कर लीजिए, फिर से यदि आए तो आप सही कर दीजिए। पुराने पेपर है यानी कि डायरेक्ट इसका सॉल्यूशन ही करवाना है, तो हम आपको क्वेश्चन आंसर बता रहे हैं कि ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। बीसीसीआई का मुख्यालय मुंबई में है, सबको पता है, तो ये भी आपको याद कर लेना है और इसकी फुल फॉर्म बता दीजिए आप। आगे देखिए नेशनल टेक्नोलॉजी डे कब मनाया जाता है, यानी कि राष्ट्रीय आपके टेक्नोलॉजी डे के बारे में पूछा है तो आपको 11 मई ध्यान रखना है, इसका आंसर दे रखा है। मार्च के मई के डेज पूछे जा रहे हैं। पृथ्वी दिवस, जल दिवस पूछा जा चुका है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर जोर दे दीजिए, पूछा नहीं गया है, पूछा जा सकता है। इकसठवां संविधान संशोधन कब हुआ? आप देखिए इकसठवां संविधान संशोधन मैंने आपको करवा रखा है, यदि नहीं करवा रखा, आपको विश्वास नहीं हो रहा है ना, तो अभी अभी दो तीन दिन पहले की क्लास है जिसमें जनरल अवेयरनेस के पूरे 20 क्वेश्चन का मैंने मॉडल पेपर अपलोड किया है और ये क्वेश्चन वहाँ करवाया था और उस क्लास से दो तीन क्वेश्चन आ रही हैं, जैसे कि मैं आपके लिए प्रूफ के तौर पर दिखा देता हूँ। एक क्वेश्चन तो यही आया है अभी अभी संविधान संशोधन से हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन आ रहा है और क्वेश्चन वही आ रहा है कि निःशुल्क जो आपकी शिक्षा का अधिकार है वो कौन सा आर्टिकल है, तो वो आपसे आर्टिकल पूछा जा रहा है और मैंने उसी क्लास में वो भी करवाया था, ये भी करवाया था, यानी कि सारे आर्टिकल मैंने एक क्वेश्चन में करवाए थे, तो एक क्वेश्चन आपके ये आ रहा है। ये देख लीजिए, क्लास कल परसों की है, आप जाकर देखिए, आपको पता चल जाएगा कि हम कितना आपके लिए सच बोल रहे हैं। इकसठवां संविधान संशोधन आपको पता है 21 से 18 वर्ष वोट डालने की उम्र की गई थी, 21 वर्ष से 18 वर्ष की। और ये देखिए कब का है, वोटर्स एक्ट है आपकी, ये ध्यान रख लीजिए। यदि आपने वहाँ से पढ़ा है तो भी आपका सही होगा हुआ होगा, और आपने पहले कहीं और से पढ़ रखा है तो सही हुआ होगा। यानी कि एग्जाम में आपका टारगेट होता है सही करना, किसी भी चैनल से पढ़े, किसी से बुक से पढ़े, बस आपका टारगेट होना चाहिए नौकरी देना, सिलेक्शन करवाना। बेस्ट ऑफ लक आगे यदि आपका एग्जाम है तो। आगे पूछा है नमेरी नेशनल पार्क कहाँ है, तो असम में है, ये भी ध्यान कर लीजिए, असम में ने, नमेरी नेशनल पार्क। अब ये क्वेश्चन फिर से आ गया ना, तो आप इसे स्किप कर दीजिए, यानी कि ये क्वेश्चन फिर से आ रही है, यानी कि मिस्टेक से टाइप हो गई है, नमेरी नेशनल पार्क। अब देखिए आगे आपसे पूछा गया है कि 17 मार्च 2023 का आपके सेकंड शिफ्ट का पेपर आगे हम आपको करवा रहे हैं, फर्स्ट शिफ्ट का यहाँ कंप्लीट हो चुका है। असम की आपसे मुख्यमंत्री पूछे गए थे, तो पूछी जा सकती है गवर्नर, मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा आपको याद रखना है, ये इसके असम के मुख्यमंत्री है। फिर से रिपीट हो सकता है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भारत की तरफ से कौन गया था और कहाँ आयोजित हुआ? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गई थी और चीन बीजिंग में ये आयोजित हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन।
आगे देखिए, नूतन ब्रह्मचारी उपन्यास के लेखक कौन है? बालकृष्ण भट्ट नूतन ब्रह्मचारी उपन्यास के लेखक है, आपको भी ये पढ़ना है, आगे आए तो सही कर दीजिए। सांची का स्तूप किसने बनवाया? अशोक ने। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आई होप ये क्वेश्चन आपने पहले भी पढ़ रखा होगा। ग्यारहवीं अनुसूची में कौन सा संविधान संशोधन हुआ? तिहत्तरवां संविधान संशोधन है और उन्नीस सौ बानवे का संविधान संशोधन है, ग्यारहवीं अनुसूची। अब आपको बताना है कितनी सूचियां हैं, कितनी अनुसूचियां हैं, ये आपको कमेंट में बताना है। महिलाओं पर चौथा विश्व सम्मेलन किसे कहा जाता है? तो बीजिंग घोषणा को कहा जाता है, ये भी पढ़ लीजिए। कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? ये मैंने आपको करवा रखा है, 26 जुलाई कारगिल विजय दिवस, और कब हुआ था तो ये भी आपको बताना है। और कारगिल में विजय के लिए कौन सा ऑपरेशन हमने चलाया था वो भी आप जरूर बताइए। ये क्वेश्चन मैंने करवा रखा है, आप क्लासेज ध्यान से अटेंड कीजिए। अकबर ने किसका निर्माण करवाया था? बुलंद दरवाजा। ये जब मैंने टेक्नीशियन ए के लिए टॉप 500 प्रश्नों की सीरीज शुरू की थी, उसमें क्लासेज में मैंने करवाया था, और बुलंद दरवाजा कहाँ है वो भी मैंने बताया था, आपसे भी पूछा जा सकता है। फतेहपुर, फतेहपुर सीकरी में ये बुलंद दरवाजा है और अकबर ने बनाया था, ये मैंने आपको करवा रखा है। यानी कि टेक्नीशियन ए के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने आपसे करवाए थे उनमें से भी यहाँ आपके भी पूछा जा रहा है, तो पढ़ लीजिए। कोई क्राइटेरिया मत रखिए कि ये क्वेश्चन टेक्नीशियन ए के लिए इंपॉर्टेंट है, ये एडमिन एंड अलाइन के लिए। टेंथ की दोनों ही बेस वैकेंसी है, यानी कि दोनों के लिए जो आपके नॉन टेक रहेगा वो टेंथ लेवल का रहेगा, पढ़ लीजिए, आपको पढ़ना पड़ेगा। मौर्य वंश का संस्थापक कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य, सबको याद है, और हालांकि मैंने अभी अभी करवा रखा है क्वेश्चन। नेट हॉल में दोनों तरफ कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? ये मैंने नहीं करवाया है, आप पढ़ लीजिए। चौदह खिलाड़ी होते हैं, यानी कि अब आपसे नया क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सात खिलाड़ी किस में होते हैं, तो नेट हॉल गेम में एक टीम में सात होते हैं, दोनों में चौदह होंगे। आगे देखिए क्वेश्चन पूछा है लेविस का सिनोनियम तो लस होता है, ये मैंने इतने सारे प्रोफ्यूज ये लिख दिए हैं, ऑप्शन में जो था वो आपको करना था और आपके जो ऑप्शन में मिले वो भी आपको करना है। इनके आपका अभी एग्जाम नहीं हुआ हुआ होगा, मैं ऐसा मान रहा हूँ, जिसका हो गया है वो भी कमेंट करके बताइए कि और इनके अलावा क्या क्वेश्चन थे, क्योंकि मैं पूरी पीडीएफ बना रहा हूँ। DRDO Admin and Allied में जो एक क्वेश्चन आ रहे हैं उनकी पीडीएफ बना रहा हूँ। ये देखिए 145 हो गए हैं, 13 मार्च से शुरू की है ये मैंने पीडीएफ। जर्मनी और फ्रांस के बीच कौन सी रेखा है? तो ये क्वेश्चन अभी अभी तेरह या चौदह मार्च को आया था। आई होप मैंने क्वेश्चन करवाया है, आपने क्लासेज अटेंड की होगी तो, यानी कि अभी अभी पेपर सॉल्यूशन में करवाया है, फिर से रिपीट हुआ है क्वेश्चन, मेगा मेगिनाट रेखा है। तो मैंने उस टाइम कहा था कि मैंने इसके बारे में कुछ ज़्यादा डिटेल से नहीं पढ़ा है और नहीं आपको पढ़ाया है, लेकिन आपको पढ़ना है, यानी कि फिर से रिपीट हो गया है क्वेश्चन। आगे आपकी थर्ड शिफ्ट शुरू होती है, दो शिफ्टें कंप्लीट हो चुकी हैं। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? अभी अभी मैंने पेपर सॉल्यूशन करवाया था कल परसों, जिसमें एक आया था विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में क्वेश्चन, तो मैंने ये सारे करवा दिए थे।
यानी कि उस क्वेश्चन में मैंने बताया था विटामिन ए का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, रेटिनोल, और विटामिन ए की कमी से क्या रोग होता है, रतौंधी। तो ये मैंने वहां बताया दिया था और आज आपसे पूछ लिया, कल ही बताया था, यानी कि 16 मार्च का जो पेपर सॉल्यूशन करवा रहे थे ना उसमें बताया था और आज पूछ लिया है। यानी कि मेरी बातें भी आप ध्यान से सुना करो। लोकनायक के नाम से किसे जानते हैं? जयप्रकाश नारायण, आप सभी को याद होगा। N H thirty one highway Unnao से शुरू होकर किस राज्य में खत्म होती है? तो पश्चिम बंगाल है। पढ़ लीजिए, हो सकता है फिर से रिपीट हो जाए। खालसा पंथ की स्थापना कब हुई? गुरु गोविंद सिंह ने की और 1699 में की खालसा पंथ। ये तो सबको याद होगा, नहीं है तो आगे अब याद कर लीजिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है। महात्मा गांधी का जन्म स्थान पोरबंदर गुजरात में है और आप बता दीजिए उनकी डेट क्या है, डेट क्या है, जन्म दिनांक क्या है। ऑक्सीजन, कार्बन, सल्फर, मैग्नीशियम में कौन सी धातु हो, धातु है? आप देखिए ये क्वेश्चन अच्छा है, मैं मानूंगा बेस्ट क्वेश्चन है। चार ऑप्शन थे, यानी कि क्वेश्चन आया है ऑक्सीजन, कार्बन, सल्फर और मैग्नीशियम में धातु कौन है? तो मैग्नीशियम धातु है। सल्फर, कार्बन, ऑक्सीजन ये क्या है आपको कमेंट करके बताना है, कौन सा अधातु है और कौन सा आपकी धातु है, ये आपको कमेंट करके बताना है। करवार रेलवे सुरंग किस राज्य में है? कर्नाटक राज्य आंसर दे रखा है, पढ़ लीजिए, फिर से रिपीट हो तो कर दीजिएगा। और आगे भी यदि आपका सेप्टम नई भर्ती के लिए आप देख रहे हैं तो भी आपको पढ़ना है। DRDO की कोई भी वैकेंसी हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सतपुड़ा रेंज की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? धूपगढ़ सबसे ऊंची चोटी है धूपगढ़। स्पीडोमीटर गति किससे नापता है? ओडोमीटर किससे नापता है? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। मैंने देखिए दो तीन क्वेश्चन करवाए थे रीजनिंग की क्लास में, ये करवाए थे रीजनिंग की क्लास में मैंने कौन कौन से क्वेश्चन करवाए थे, ये ओडोमीटर वाला और आपकी समताप मंडल यानी कि वायुयान किस में उड़ती है, पूछा जा सकता है कि हवाई जहाजें किस परत में उड़ती है, तो समताप मंडल याद कर लीजिए। और जो मैं क्वेश्चन ये बोल रहा हूँ ना, हो सकता है आपके एग्जाम में कल छप जाए, तो आप जरूर पढ़ें। नाक के उपचार और हेडलाइट में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? उत्तल दर्पण है आपकी। और एच ए एल का मुख्यालय कहाँ है? बेंगलोर में है। आपको इसकी फुल फॉर्म कमेंट करनी है, गूगल से सर्च करके आप इसके बारे में और भी पढ़ लीजिए, क्वेश्चन कुछ भी हो सकता है। चालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? तो उन्नीस सौ आपकी छिहत्तर में। और चौवालीसवां संविधान संशोधन पूछे तो उन्नीस सौ अठहत्तर में। चौवालीसवां ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, मैंने इसके बारे में पढ़ा रखा है। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। महाराष्ट्र के नए राज्यपाल रमेश बेस। नेस्कॉम की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अट्ठासी। यानी कि इन क्वेश्चन के बारे में आपको डेट याद रखनी है। द्रोणाचार्य पुरस्कार कब शुरू हुआ या किस वर्ष शुरू किया गया? उन्नीस सौ पिचासी।
विज्ञान दिवस 2023 की थीम क्या है? वैश्विक भलाई के लिए वैश्विक विज्ञान। अब देखिए क्वेश्चन कितना आगे ले चला गया, इसका लेवल देखिए आप कैसे देखेंगे। मैंने अभी अभी आपके लिए क्लास लगाई थी, उसमें मैंने कहा था कि आपसे यदि इंपॉर्टेंट डे पूछेंगे तो आपसे पूछ लेंगे कि विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है। तो मैंने आपको ये पढ़ा दिया था कि 28 फरवरी को विज्ञान दिवस मनाया जाता है, आपको कर देना है। अब देखिए क्वेश्चन कितना घुमा दिया है कि विज्ञान दिवस 2023 अभी अभी सेलिब्रेट हुआ है ना, उसकी थीम क्या है। तो देखिए मैं कहता हूँ ना, गूगल से सर्च करके कुछ और डिटेल भी आप पढ़ लिया करो ताकि एग्जाम में आपका सिलेक्शन हो जाए। और मैं आपका सिलेक्शन चाहता हूँ, आपकी भलाई चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ आप सभी का सिलेक्शन हो। तो देखिए क्वेश्चन आगे बढ़ चुका है, वैश्विक भलाई के लिए वैश्विक विज्ञान इसकी थीम थी। आई होप आपने ये सर्च करके पढ़ लिया होगा। यही क्वेश्चन है मेरे पास, यानी कि 13 से 17 तक एग्जाम हुए हैं, उसमें मेरे पास 161 क्वेश्चन है और इसकी पीडीएफ मैंने आपको दे रखी है, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। जैसे जैसे मैं इस पीडीएफ में कुछ भी सुधार करता हूं, आपकी पीडीएफ में ऑटोमेटिकली सुधार हो जाता है, तो आपको डाउनलोड कर लेनी है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का यहाँ तक जुड़ने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और वीडियो को शेयर करने के लिए।